Hello, welcome back to my new vlog दोस्तों। सुबह सुबह का बहुत ठंडा ठंडा गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? मैं निराली हूँ, स्वागत करती हूँ निराली व्लॉग्स में। सबको जय माता जी, जय श्री कृष्ण, जय स्वामीनारायण दोस्तों। तो vlog चालू करने से पहले आप सभी दोस्तों को बता दूँ कि आप लोग मेरे चैनल पे नहीं आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और vlog अच्छा लगे तो चैनल वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा दोस्तों। तो आज वृषि बहुत ज़्यादा खुश है क्योंकि उसकी बचपन की चीज़ मिल गई उसको। तो उसको तो वो फर्स्ट टाइम लेके दिया था ना स्वेटर, वो अच्छा लगता है, तो आज उसको वही पहनने का था, तो मैंने उसको पहना दिया तो वो खुशी के मारे कूदने लगी। सुबह सुबह मैं ही इतनी खुश हो गई। तो सभी लोग चाय नाश्ता वगैरह कर लिया है और यहाँ पे बकरियाँ वगैरह भी नाश्ता ही कर रही है। तो अभी सुबह का दस बजा है, तो मैं जा रही हूँ बच्चों को रखने के लिए आंगनवाड़ी। तो बच्चे को रख के आने ही वाली थी तब मिल गई आंटी। आंटी जा रही है अभी खेतों में। तो आंटी के घर में एक अशुभ प्रसंग हुआ है, तो आंटी बोल रहे, आंटी थोड़ी हट भी है तो थोड़ी देर बात कर लूँ, शायद खुशी से कोई बात कर ले तो उसको अच्छा भी लग जाए। तो मैंने आंटी के साथ थोड़ी बातचीत वगैरह की। आंटी बकरिया को लेके खेत में जा रही है, बकरिया को सब खेत में घुमा के लेके आएंगे ऐसा बोल रही है। तो ज़्यादा पानी वगैरह तो पिए, वैसे ठंडी का मौसम है तो बकरियाँ चाय पानी ये चारा खाती है लेकिन पानी ज़्यादा नहीं पीती है। तो मैं आंटी के साथ बात कर ली और बच्चों को भी छोड़ दिया और आंटी चली गई अभी खेत में, तो मैं भी घर पे चली जाती हूँ। और अभी आ गई हूँ वापस मैं, दो बज गया है शायद, मैंने घड़ियाल में देखा नहीं था, लेकिन मैं आ गई आंगनवाड़ी मेरे बच्चों को लेने के लिए, क्योंकि ये दोनों तो मुझे देख के ही खुश हो गए क्योंकि उसको घर पे आने की खुशी है दोनों को। तो कृषि तो आगे चलने भी लगा, लेकिन मैंने बोला उसको रुक थोड़ा और बात करनी है आंगनवाड़ी की बे, वो बहन आती है ना उसके साथ। तो ये बोल रहे हैं वृषि कृषि को जो लिखने के देते हैं ना वो लिखते नहीं, ऐसी कंप्लेन कर रही है वो। तो अभी दोनों को ये चौपड़ी वगैरह भी दे रही है ताकि वो घर पे भी थोड़ा लिखे ऐसा करके। तो अच्छी बात है हमारे लिए, बहुत बड़ी बड़ी बात है क्योंकि बच्चे को तो अभी स्लेट पेन तो ज़्यादा नहीं चाहिए क्योंकि स्लेट पेन लिखने की इच्छा नहीं होती, लेकिन चौपड़ी वगैरह दे दे तो चौपड़ी में कुछ लिख पाए। तो ये वाली पूरी ब्लैंक ही है चौपड़ी, उसमें आपको जो नहीं आता है वो ही लिखने का है। तो उसने दिया कलर और चौपड़ी वगैरह दे दिया और डिश वगैरह भी लेके आते हैं, तो मैंने सोचा डिश भी ले लेती हूँ। और उस हमारे घर के बच्चों के तो खाने का कोई यही नहीं है, तो वो डिश में सब बिगाड़ के ही रखते हैं। देखो तो घर में बकरियाँ सब खा जाएगी, इसके लिए मैं एक भी रखती नहीं हूँ और लेके ही जाती हूँ। तो यहाँ पे मैं जा रही हूँ बच्चों को लेके घर में।
बहुत अच्छे से vlog बन ही नहीं पाता है दोस्तों। तो क्या है ना दोस्तों कि कोई आपको थोड़ा सपोर्ट करने वाला चाहिए ताकि आप लोग अच्छा सा vlog बना पाओ। तो मुझे तो अकेले ही सब कुछ करना पड़ता है, क्योंकि बच्चों को भी संभालना पड़ता है, vlog भी बनाना पड़ता है और कोई पकड़ने वाला भी नहीं है। और मेरे बच्चे तो कैसे है पता है ना आप सभी दोस्तों को कि वो उन लोगों के हाथ में ऐसे मोबाइल तो, तो कृषि तो छुट्टा ही ऐसे रख के तोड़ देता है, ऐसा ही करता है। और बहुत बार ऐसा किया हुआ है, इसलिए मुझे पता है। तो मैं तो बच्चों को थोड़ा सहारा नहीं लेती हूँ और ताकि बच्चे खेलते हैं, कुछ खाते हैं ऐसे वगैरह मैं मोबाइल लेके बैठूँ ना तो उठ के क्या करते हैं, पास में ही आ जाते हैं। तो वो तो बुरी बात है ना। तो मैं ऐसे कभी बोलती हूँ कि हम लोग थोड़ा वीडियो शूट करते हैं, कुछ बोलो, ऐसा कुछ बोलती हूँ तो मेरे सामने खड़े ऐसे ही रहते हैं, लेकिन कुछ बोल नहीं पाते हैं। वो सब बच्चे ऐसे ही होते हैं, अपने माँ बाप जैसे ही होते हैं। तो कभी कभी मैं भी ऐसा करती हूँ ना दोस्तों कि आप लोग कहीं कहीं कमेंट करके बोलते हैं आपको शर्म आती है ये सब, तो हाँ मुझे शर्म आती है ऐसे कैमरे के सामने बैठ के कुछ बोलने का। कभी कभी आती है और कभी कभी ऐसा ऐसे ही हो जाती हूँ, स्ट्रॉन्ग तो नहीं आती है, मतलब बोल लेती हूँ। तो कृषि को तो जब भी चाहिए तब, रात में सोता है तब भी उसको जेसीबी चाहिए, और क्योंकि जेसीबी ज़्यादा चलती है हमारे यहाँ पे, खड्डा वगैरह और पहाड़ जैसा सब सब कुछ खोदने के लिए तो जेसीबी ज़्यादा आती है यहाँ पे, तो उसको तो जेसीबी चाहिए। तो ये तो खेलने में ही लगा है यहाँ पे जेसीबी। तो ये आके घर पे आके कृषि तो फ्रेश हो गया और ये दोनों भी वापस अच्छे से बैठ गई पढ़ने के लिए। तो जब तक मैं कृषि को खुद नहीं पहनाऊंगी तब तक वो कपड़े नहीं पहनेगा। तो यहाँ पे मैं पहना देती हूँ कृषि को, कपड़ा ही पहना देती हूँ पहले, ताकि वो भी अच्छे से खेलने लगे। अभी उसका सोने का टाइम हो गया है, लेकिन वो खुद नहीं बोलेगा कि मम्मी मुझे सोना है, तब तक मैं नहीं सुलाऊंगी, क्योंकि रात को बहुत परेशान करता है। और अभी भी सोएगा ना तो ही वो कब सोएगा पता है आप सभी दोस्तों को, वो तीन चार बजे तो सोएगा और छः सात बजे उठेगा, तो रात को क्या सोएगा वो, ऐसा ही करता है। और बच्चों की वजह से हमें भी नींद पूरी नहीं मिल पाती है कभी-कभी। तो कल रात को हम लोगों को सोने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, क्योंकि घर में सब मेहमान सब वगैरह आए हुए थे, तो ये सब दोनों मस्ती कर रहे थे। तो आज तो हम लोग सात बजे तक तो सोते ही रहे रहे। तो चलो आज की जो रेसिपी मैं आप सभी दोस्तों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो बता देती हूँ यहाँ पे। तो क्या बनाने वाली हूँ, तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी मस्त मज़ेदार ऐसी वेज बिरयानी बनाएंगे दोस्तों। तो ये मैं जो वेज बिरयानी बना रही हूँ ना वो वाली तो आपने कभी भी ट्राई नहीं की होगी शायद, क्योंकि ये थोड़ी अलग सी बिरयानी है और इसको तो हम मसाला राइस बोल सकते हैं।
तो चलो मैं यहाँ पे ऋषि और कृषि को ईशानी को पहले लिख के दे देती हूँ ताकि उनका साथ साथ में काम चलता रहे, क्योंकि एकड़ा वगैरह सब लिख के दूँगी तो आंगनवाड़ी से जो भी उसका होमवर्क दिया हुआ है वो तो फिनिश हो जाए, क्योंकि कल तो संडे है, लेकिन कोई बात नहीं, कल की बात कल है, आज की तो कर लेते हैं, आज थोड़ा टाइम भी मिला है। तो घर का काम भी तो है, लेकिन वो तो होता जाएगा, लेकिन बच्चों के लिए टाइम निकालना भी तो ज़रूरी है ना दोस्तों। तो दो, देखो दोस्तों, यहाँ पे मैं दोनों को लिखा रही हूँ, एकड़ा वगैरह लिख के दे देती हूँ, क्योंकि ईशानी की बुक में तो लिखा हुआ है, लेकिन ये ऋषि की तो पूरी की पूरी प्लान ही थी। तो मैंने यहाँ पे उसका जो कलर वगैरह दिया था उसमें उससे लिख के देती हूँ। तो कृषि तो बाजू में बैठा बैठा बहुत खुश हो रहा है, उसको बस ये खुश होना है लेकिन लिखना नहीं है। और स्लेट वगैरह भी दे दोगे ना तो भी वो लिखेगा नहीं। तो उसको तो चाहे रोड पे कोई नया मतलब रोड में तो काम चलता है तो तो अलग अलग ही जो साधन आएगा ना, जैसे कि वो कपची काटने वाला ऐसा कुछ भी कटर वगैरह कुछ भी आता है ना, तो क्या बोलता है, मम्मी तू चल बाहर आके देख और वो वाला मुझे ला के देना। और क्या बताऊँ दोस्तों, बच्चे के आगे तो उसकी जिद के आगे तो सब फेल हो जाता है और मुझे जाना पड़ता है उसको देखने के लिए और उसको समझाना पड़ता है कि बेटा ये वाला बहुत महँगा आता है, उसको लाने के लिए हम लोग को ऑर्डर देना पड़ेगा, ऐसा ऐसा सब कुछ बोल के मैं उसको पटा लेती हूँ। और तो भी उसको तो याद रह ही जाता है, तूने बोला था ना मुझे लाने लाने के तू ला के देगी, ऐसा बोला था ना, ऐसा वो करके उसको याद रह ही जाता है। तो चलो चलते हैं अब अपना काम करने के लिए। तो वापस आ गए हमारी वाड़ी में। वाड़ी तो हमारी बाजू में ही मतलब घर में ही है। तो यहाँ पे अभी तो वो वाल पापड़ी आती है, वो भी लगनी चालू हो गई है। सब्जी तो अभी तो बहुत ज़्यादा लग रही है कि बैंगन का तो बात ही क्या बोले, बैंगन तो इतने ज़्यादा निकल रहे हैं और रोज़ खाओगे तो भी उसको अच्छा ही लगता है। वो पिंक वाला आता है ना, वो वाला है बैंगन हमारे घर में, तो वो तो टेस्टी ही है, तो उसकी सब्ज़ी भी बच्चों को बहुत पसंद है और मुझे भी पसंद है। तो वो तो सब खा ही रहे हैं हम लोग। तो मैंने सोचा आज लौकी और प्याज वगैरह काट के बहुत अच्छे से मिक्स करके वेज बिरयानी बनाते हैं। तो मैंने वेज बिरयानी के लिए लौकी तोड़ ली है और लौकी थोड़ी कट काटा है ना, उसके अंदर लगी हुई है, दो तीन लगी है, लेकिन मुझे तो छोटी वाली ही चाहिए, तो मैं छोटी ही ला के दूँ काटूँगी, क्योंकि बिरयानी बनाने की है तो बिरयानी के लिए इतनी बड़ी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं थोड़ी तूर भी तोड़ के लाती हूँ, लेकिन देखा तो तूर में तो बहुत ज़्यादा तूर नहीं है और है भी तो वो थोड़ी कुनी कुनी है, तो वो तो काम नहीं आएगी। तो मैं तो टेस्ट कर लेती हूँ, क्योंकि वो तो कुनी कुनी है तो बहुत मीठी भी लगती है ना दोस्तों। तो चलो अभी चलते हैं अपने किचन में।
तो देखो आगे अभी आपको देखने को मिलेगा, मैंने काट लिया है। अभी ये लौकी, प्याज, मिर्च और लहसुन वगैरह काट के बहुत अच्छे से छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है। मुझे यहाँ पे डालनी थी मग वगैरह डालने का था, लेकिन मैं नहीं डालूँगी क्योंकि प्लान ही बनाऊँगी। तो खाना थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बन जाएगा, नहीं तो खाएगा क्या क्या खाएगा ऐसा हो जाएगा। बाद में रात का डिनर का भी कुछ सोचना पड़ेगा ना। तो यहाँ पे मैंने ये सब काट के तैयार कर लिया है। और लौकी तो इतने छोटे छोटे टुकड़ों में ही काटनी होती है क्योंकि बच्चे को पता नहीं चले कि इसमें लौकी है या ये आलू है। तो मैंने बहुत अच्छे से टुकड़े में काट लिया और बना ली मैंने अच्छे से बिरयानी। तो बिरयानी तो देखो इतनी टेस्टी बनी है। मुझे तो देख के ही बहुत मुँह में पानी आ गया कि मैंने मिर्ची अखी ही रखी थी ताकि बच्चे को नहीं पसंद आए तो वो काट, साइड में काट के रख सके ऐसा करके। तो ये देखो दानेदार बनी है ना बिरयानी। तो मैंने तो अभी कढ़ाई में ही बनाई है बिरयानी। तो मुझे तो बहुत टेस्टी लग रही है और आपके घर में भी ये वाली बिरयानी कभी ट्राई नहीं की तो एक बार ट्राई करके मुझे बताना कमेंट में दोस्तों। और बना के शायद आपको अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करना मत भूलिएगा दोस्तों। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ऐसे ही मिलेंगे बहुत अच्छे अच्छे vlog के साथ और आपका सपोर्ट रहेगा तो दोस्तों कुछ कर पाएंगे और सबका साथ दीजिएगा दोस्तों। अपना अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, जय माता जी।